रश्मी और अमर लॉगडाउन के चलते डीजिंग एप पर मिलते हैं उसी बीच उनकी बॉंडिंग बहुत अच्छी बन जाती है और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं पस लॉगडाउन खत्म होते ही चटमंगी पच्छादी उससे पहले घर में बात तो कर लो अरे मा पापा कभी मना नहीं करेंगे अमर के बात सुन रश्मी खुश हो जाती है ऐसी ही दिन बित्ते हैं और देखते ही देखते लॉगडाउन खुल जाता है जिसके अगले ही दिन अमर अपने परिवार के साथ रिष्टा लेकर रश्मी के घर पहुँच जाता है अभी लॉगडाउन खुला ही है और कोरोना तो खतम भी नहीं हुआ इसलिए ज्यादा कुछ ना करके अगले कुछ दिनों में छोटे फंक्शन के साथ शादी कर लेते हैं अमर के पापा की बात पर सब सहमत हो जाते हैं कुछ दिन बाद दोनों की शादी हो जाती है और रश्मी अपने ससुराल पहुँच जाती है बेटा शादी तो तुने अपनी मर्जी से कर ली इस घर में हुकम मेरा ही चलेगा इसलिए अपना राज जमाने की कोशिश भी ना करें मा रश्मी को यहाँ सिर्फ प्यार आशिर्वाद और अपना पंचाहिए पैसा या राज नहीं बेटी की बात पर सास मूँ बनाये वहाँ से चली जाती है और अब वो हर रोज रश्मी को परिशान करना और ताने देना शुरू करतीती है देखो यह है आजकल की लड़की इंटरनेट पर लड़कों से बाते करते हुए इन्हें शरम भी नहीं आती और यहां तो देखो कितनी सीधी सुशील बन कर दिखा रही है ममी शादी के रिष्टे वाले इंटरनेट एप से जब किसी को कोई दिकत नहीं है फिर डेटिंग एप के जरिये मिलना किस तरह गलत हो सकता है रश्मी के डेटिंग एप वाली बात सुन उसकी हैरान सास तुरंत तुनक कर पूरे घर को सिर पर उठा लेती है जिसकी आवाज सुन अमर और उसके पापा भी वहां आ जाते है हाए मेरी माता इतना बड़ा जूट डेटिंग एप को इंटरनेट के जरिये मिली है बोलकर इस कलमुही को मेरे सर लाब इठा दिया अरे नास पिटी तुझे जरा भी शरम नहीं आई वहां न जाने कितने लड़कों से गुलु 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 करके तुझे मेरा ही लड़का मिला था फसाने के लिए मा मुझे तु समझ नहीं आ रहा क्या बोले जा रही हो डेटिंग एप इस्तमाल करना कोई अपराद नहीं है और तुम रश्मी को ऐसा कैसे बोल सकती हो मैं भी तो था उस एप पर पहले उसके लिए मा से जूट बोला और अब लड़ाई कर रहा है सास और अमर की बात सुनकर रश्मी हैरान खड़ी रहती है अमर तुमने घर में जूट क्यों बोला ये सब देख रही हो ना इसी की वज़े से जूट बोलना पड़ा एक तरफ अमर और रश्मी की ये बात चल रही होती है वहीं दूसरी तरफ सास का नौन स्टॉप कलेश सब को परिशान कर देता है साब एकदम चुप जो हुआ सो हुआ अब मुझे कुछ ना सुनाई दे पति की बात सुन सास चुप होकर वहाँ से चली जाती है लेकिन अब वो रश्मी की सिर्फ दुनिया भर के सारे काम डाल कर उसका जीना पहले से भी ज्यादा मुझकल कर देती है ममी मैं आपका गुसा समझ सकती हूँ आपको जो करना है कर लीजिए मैं कभी कुछ नहीं बोलूँगी उमीद है किसी दिन तो आपका गुसा शान्त होगा और नफरत प्यार में बदलेगी रश्मी की अच्छाई को उसका नाटक समझ कर सास गुसे के सात्वे आसमान पर चड़ जाती है और उसी शाम रश्मी को नीचा दिखाने के लिए अपनी सहलियों को घर बुलाकर उसकी बुराया करने लगती है और कुशलिया क्या बताओं आज कल के बच्चे ना बहुत एडवांस हो गया है पहले रिष्टे घर परिवार वाले सब देख परक्के कराते थे और अब ये लोग खुद न जाने कहा कहा मिलकर खुदी सब कुछ पक्का करके हमें बता देते है लड़की का कैसा दिन धरम, कैसा इमान, कैसा चरित्र कुछ नहीं पता बास प्यार किया और घर लाकर बिठा देते है अरे ऐसा क्यों बोलती हो आज काल बच्चे अपने आप में बहुत समझदार हो गया है और फिर पूरी जिन्दगी तो उन दोनों को ही साथ निपानी है अपनी पसंद से शादी कर भी ले तो क्या दिक्कत तो ही देख ले पहले इतना अच्छा बेटा और अब सोने पर सुहागे जैसी सर्वगुण संपन न पहु अर पता है अभी कुछ दिन पहले मेरी बेटी ने मुझे डेटिंग एप के बारे में बताया जहां लड़का लड़की अपनी पसंद से अपने आप एक दूसरे को चुन लेते हैं और फिर अगर सब सही रहता है तो बात आगे भी वढ़ जाती है अरे इसमें इतना खुश होकर क्या बता रही हो ये तो गलत है न जाने कौन क्या है कितना जूट कितना सच है अरे पर सोचो जब तुम किसी के बताय रिष्टे को देखने जाते हो तो क्या एक ही बार देखने से सच जूट का पता लगा सकती हो जरूरी नहीं कि बच्चों का लिया फैसला हमेशा गलत हो अरे बहुत बार हमसे भी तो गलत फैसले होते हैं ना अच्छे बुरे लोग तो हर जगह मिल सकते हैं फिर इसमें सर्फ बच्चे ही गलत कैसे सहलियों की बात सुन सास सोच में पढ़ जाती है और इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं जिसमें ना तो वो रश्मी को परिशान करती है और ना ही कोई ताना सुनाती है जिसे देख रश्मी परिशान हो जाती है ममी आपकी तब्यत तो ठीक है ना कुछ दिनों से देख रही हूं आप मुझे कुछ बोलती ही नहीं तो मेरा परेशान करना ज्यादा अच्छा लगता है क्या नहीं आपकी शान्ती उससे ज्यादा परेशान कर रही है शान्ती इसलिए है क्योंकि मुझे एहसास हो गया है कि गलत तुम लोग नहीं मेरी सोच है प्यार तो एक संदर आइसास और शादी खुबसूरत साथ है अगर ये साथ सच्चा है तो कहीं पर भी किसी भी तरह जुड़ा हो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता आप कौन है इतनी अच्छी बाते मेरी पत्नी तो नहीं बहु सकती क्या आप भी